वास्तु नाग का मुख कौन से महीने में किस दिशा में होता है और पहले खुदाई कहाँ करना चाहिए, किस दिशा में घर का द्वार नहीं बनवाना चाहिए। वास्तु ग्रंथों में वास्तु नाग के बारे में कहा गया है कि कन्याद्यौ रविस्तस्त्रये फणिमुखम पूर्वादि सृष्टिक्रम खातम वायुव पूर्वदिशा त्रयगतम लागुला पृष्ठम शिरः दारं तस्य मुखे गृहादि भयोदयं कुक्षिदये सौखदं दुःखम प्राक खनने शिरोङ्घ्रिवपुषः कुक्षौ सुखम दक्षिणे। अर्थात कन्या, तुला और वृश्चिक के सूर्यों में नाक का मुख पूर्व दिशाओं में होता है। धनु, मकर और कुंभों के सूर्यों में नाक का मुख दक्षिण दिशा में होता है। मीन, मेष, वृषभ के सूर्यों में नाक का मुख पश्चिम दिशा में होता है। मिथुन, कर्क और सिंहों के सूर्यों में नाक का मुख उत्तर दिशा में होता है। जिस दिशा में नाक का मुख जिस समय हो उस समय उस दिशा में घर का द्वार नहीं बनवाना चाहिए। अर्थात कन्या, तुला और वृश्चिक के सूर्यों में नाक का मुख पूर्व दिशा में होता है, इसीलिए पूर्व दिशा में तब द्वार नहीं बनवाना चाहिए। धनु, मकर और कुंभों के सूर्यों में नाक का मुख दक्षिण दिशा में होता है, इसीलिए तब दक्षिण दिशा में द्वार नहीं बनवाना चाहिए। मीन, मेष, वृषभ के सूर्यों में नाक का मुख पश्चिम दिशा में होता है, इसीलिए तब पश्चिम दिशा में द्वार नहीं बनवाना चाहिए। मिथुन, कर्क, सिंहों के सूर्यों में नाक का मुख उत्तर दिशा में होता है, इसीलिए तब द्वार उत्तर दिशा में नहीं बनवाना चाहिए। अब मासानुसार खुदाई की दिशा देखिए। प्राच्यम नागमुखम बुधै निर्गदितम भाद्रो आश्विने कार्तिके मार्गत फाल्गुन शुक्रोः क्रमतया याम्ये जले चोत्तिरा। अर्थात भाद्रपद, आश्विन और कार्तिक इन तीन महीनों में नाक का मुख पूर्व दिशा में होता है। अग्रहण, पौष, माघ महीनों में नाक का मुख दक्षिण दिशा में होता है। फाल्गुन, चैत्र और वैशाख मास में नाक का मुख पश्चिम दिशा में होता है। ज्येष्ठ, आषाढ़ और श्रावण मास में नाक का मुख उत्तर दिशा में होता है। अब नाक का मुख जिस दिशा में होगा, नाक के सिर पर खनन करने से घर के स्वामी की माता और पिता का नाश होता है। पूंछ पर खनन करने से रोग, पीठ पर खनन करने से हानि एवं कुक्षी में खनन करने से पुत्र, धान्य आदि की प्राप्ति होती है। अर्थात कुक्षी में खनन करने से शुभ फल प्राप्ति होती है। अर्थात जब नाक का मुख पूर्व दिशा में हो तब खुदाई वायु कोण में, दक्षिण दिशा में जब नाक का मुख हो तब खुदाई ईशान कोण में, पश्चिम दिशा में जब नाक का मुख हो तब अग्नि कोण में खुदाई करना चाहिए और जब नाक का मुख उत्तर दिशा में हो तब खुदाई नैऋत्य कोण में करना चाहिए।